ओम नमः शिवाय। मित्रों, आज मैं आपको मकर राशि, धनु राशि और वृश्चिक राशि का आज का राशिफल बताऊंगी और साथ ही में मैंने मासिक राशिफल की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, उसे जाके ज़रूर देखें। धनु राशि, आज का दिन धनु राशि वाले जातकों के लिए मिला जुला रहेगा। आज के दिन जातक को धैर्य से काम लेना होगा। आज के दिन जातक अगर किसी भी क्षेत्र में जल्दबाजी करेंगे तो उनके बनते काम भी बिगड़ सकते हैं। आज के दिन जातक को अपने वाणी और गुस्से पर संयम रखना होगा, वरना किसी से अनचाही बहस हो सकती है और जिसकी वजह से आपके रिश्तों में परेशानी आ सकती है। आज के दिन जातक को थोड़ा सा संभल कर चलना होगा, वरना आपके शत्रु आपके मार्ग में परेशानी ला सकते हैं। आज के दिन जातक को सख्त मेहनत करनी होगी, तभी आपके सभी काम अच्छे से हो पाएंगे। आज के दिन जातक थोड़ा सा प्रसन्न महसूस करेंगे। आज के दिन जातक की किसी लव वन से, अपने किसी पुराने मित्र से या परिवार के सदस्य से मुलाकात हो सकती है। आज के दिन जातक का लकी नंबर चार रहेगा और उनका लकी कलर पीला रहेगा। आज के दिन भगवान गणेश जी की पूजा आपके लिए लाभदायी साबित होगी। वृश्चिक राशि, आज का दिन वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए मिला जुला रहेगा। आज के दिन जातक को धैर्य से काम लेना होगा। आज का दिन आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव परिणाम लेकर आएगा। आज के दिन जातक को पारिवारिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी। आज के दिन जातक अपने संतान को लेकर थोड़े से चिंतित हो सकते हैं और जिस बारे में उनके साथ वो डिस्कस वगैरह भी कर सकते हैं और उसके बारे में हल भी सोच सोच सकते हैं। आज के दिन जातक को थोड़ा किसी से संभल कर रहना होगा, वरना वो आपका फायदा भी उठा सकता है। आज के दिन जातक को अपनी कोई पुरानी समस्या की वजह से आगे जाकर बड़ी परेशानी हो सकती है। आज के दिन जातक को अगर आपने किसी से झूठ बोला है तो उसे बात बता देनी है, वरना आगे जाकर बहुत ही गलत तरीके से वो उनके सामने आ सकती है, जो आप फिर बाद में उसे संभाल भी ना पाओ। इसीलिए आपको थोड़ा सावधान और सतर्क रहना होगा। आज के दिन जातक को अपनी सच्ची, अच्छी और सच्ची सोच की वजह से बड़ा लाभ होगा। आज के दिन जातक को अपने खर्चों को थोड़ा सा नियंत्रण में रखना होगा और बजट बनाकर चलना होगा, वरना आगे जाकर आर्थिक समस्या सता सकती है। आज के दिन जातक का लकी नंबर चार रहेगा और उनका लकी कलर मरून रहेगा। आज के दिन भगवान शिव जी की पूजा आपके लिए लाभदायी साबित होगी। मकर राशि, आज का दिन मकर राशि वाले जातकों के लिए मिला जुला रहेगा।
आज के दिन जातक को अपने खर्चों को नियंत्रण में रख के चलना होगा। आज के दिन जातक को बढ़ते खर्चों की वजह से मन थोड़ा सा परेशान रहेगा। आज के दिन जातक को खर्चों को नियंत्रण में करने के लिए कोई नई योजना भी बना सकते हैं, जिससे उनको लाभ होगा। आज के दिन जातक को अपने किसी पुराने मित्र से मुलाकात हो सकती है। आज के दिन जातक को अपने वर्क प्लेस में अपने सहकर्मियों मित्रों से संपूर्ण सहयोग मिलेगा, जिसकी वजह से उनके सभी काम समय पर पूरे हो पाएंगे। आज के दिन जातक को कहीं से भी उधार लेने से बचना होगा, वरना आप आगे जाकर बड़ी परेशानी में फंस सकते हो। आज के दिन जातक को अपने कार्यक्षेत्र में विभिन्न उपलब्धियां प्राप्त होगी, जिसकी वजह से वो थोड़े से हैप्पी हो सकते हैं। आज के दिन जातक का लकी नंबर दो रहेगा और उनका लकी कलर मरून रहेगा। आज के दिन भगवान गणेश जी की पूजा आपके लिए लाभदायी साबित होगी।